Hello everyone, welcome to my channel. आज हम एक ऐसे टॉपिक के बारे में बात करेंगे कि पुरुषों में वहाँ पे तनाव नहीं आ रहा है। तो ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम रहती है पुरुषों में, जिसे हम इरेक्टाइल डिसफंक्शन कहते हैं, कि जो टिश्यूज़ है वो ठीक तरीके से काम नहीं कर पाते, उसमें ब्लड फ्लो नहीं आ रहा है। तो उसको ठीक करने के लिए आज हम सबसे अच्छी पाँच दवाइयों के बारे में सीखने वाले हैं। तो five best medicine for ED यानी कि इरेक्टाइल डिसफंक्शन। तो ये जो मेडिसिन है वो आपके हेल्थ प्रॉब्लम को ठीक करेगी, यानी कि वहाँ पे तनाव नहीं आ रहा है तो उसमें तनाव लाने में हेल्प करेगी, ब्लड फ्लो इंक्रीज करेगा, जिससे कि आप अपना जो पार्टनर है उसके साथ अच्छी तरीके से नाइट बिता पाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा video lecture five best medicine for erectile dysfunction. तो यहाँ पे हम सीखने वाले हैं सबसे पहली मेडिसिन हिमालय की कॉन्फिडो, जो कि एक हर्बल मेडिसिन है। तो यहाँ पे आप देखिए कि इसका जो मेन बेनिफिट रहता है वो ये है कि रिड्यूस एंजाइटी, यानी कि जिन लोगों को ऐसी परेशानी रहती है कि हमें ED की प्रॉब्लम है, कैसे ठीक होगा, तो उसके लिए जो एंजियस पर्सन है उसके लिए भी अच्छी है, तो एंजाइटी को दूर करती है। आपका जो परफॉर्मेंस है उसे इम्प्रूव करेगी और आपका जो कॉन्फिडेंस है उसे वो बिल्डअप करती है, यानी कि इंक्रीज करती है। तो इसे दिन में दो बार लीजिए खाना खाने के बाद, और रात के समय आप मिल्क के साथ ले सकते हैं। तो इसका मेन यूज़ ये है कि वो आपकी ED की प्रॉब्लम को ठीक करता है। जो मेंस के जो लिबिडो है वो अगर लो है तो उसे एनहांस करेगा और आपकी जो एक्टिविटी है उसे भी एनहांस करता है। हिमालय की दूसरी है यहाँ पे, तो वो आपके ऑप्शंस में रहती है टेंटेक्स फोर्ट। तो टेंटेक्स फोर्ट भी आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसके जो मेन बेनिफिट्स है वो आपके पावर को इम्प्रूव करेगी, यानी कि आपकी जो स्ट्रेंथ है उसे लाने में हेल्प करेगी, आपका स्टेमिना यानी कि लंबे समय तक रखने में हेल्प करती है। तो आपको दो टेबलेट दिन में दो बार लेनी है। तो ये मेडिसिन जो है वो आपको चार से छः हफ्ते तक कंटिन्यू रखनी है। आगे एलोपैथिक मेडिसिन के बारे में सीखेंगे। यहाँ पे हमारे पास दो ऑप्शंस हैं। पहला जो ऑप्शन है वो है वायग्रा। तो वायग्रा फाइजर फार्मास्यूटिकल कंपनी बनाती है, हंड्रेड एम जी इसका डोज रहता है, फिल्म कोटेड टेबलेट है और इसका जो सॉल्ट कंपोजिशन है वो है सिल्डेनाफिल। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फाइजर का एम्बोजिंग है और वी जी आर हंड्रेड यानी कि वायग्रा हंड्रेड एम जी इसका डोज रहता है। इस तरीके से इसका पैकेजिंग है। तो ये एक ऐसे क्लास की मेडिसिन है जिसे हम कहते हैं P D E five one.
यानी कि फोस्फोडाइएस्टरेज फाइव इनहिबिटर। तो इसका जो डोज है, अगर ED के लिए आप दे रहे हैं तो 50 mg पेशेंट को देना है। अगर ज़रूरत पड़ेगी तो आप डोज इंक्रीज कर सकते हैं, लेकिन आपको ये जो मेडिसिन है वो वन आवर यानी कि एक घंटे पहले पेशेंट को देनी है, जिससे कि वो अच्छी तरीके से प्लेजर फील कर सके। Now video के बीच में मैं आपको बताना चाहती हूँ, हमारी बुक है जिसका नाम है डिजीज एंड ट्रीटमेंट। तो आपको भी कुछ ऐसी समस्याएं हैं जिसका आपको सॉल्यूशन चाहिए, डायग्नोसिस चाहिए, मेडिसिन ऑप्शन, तो इस तरीके से allopathic, homeopathic and herbal medicine से कॉम्बिनेशन की हमारी बुक है। तो इसको परचेज करने के लिए आप इस व्हाट्सएप नंबर के थ्रू कांटेक्ट हमें कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं सेकंड ऑप्शन के बारे में, यानी कि अगर आपको सिल्डेनाफिल लेनी है तो आप सिल्डेनाफिल ही लेंगे, और अगर किसी को टेडालाफिल देते हैं तो टेडालाफिल और सिल्डेनाफिल दोनों साथ में नहीं देनी है, कोई एक ही ऑप्शन देना है। तो यहाँ पे जो दूसरी है वो मैनकाइंड की है, super man force tablet, twenty M G इसका डोज रहता है। ये भी सेम फोर के पैक में अवेलेबल रहती है। तो इसका जो मेन हेल्पफुल बेनिफिशियल पॉइंट है वो ये है कि टिश्यूज़ में ब्लड फ्लो को इंक्रीज करता है, यानी कि जो ब्लड का फ्लो इंक्रीज होगा उससे क्या होगा कि टिश्यूज़ में अच्छी तरीके से आपको तनाव आ सकता है। तो इसका जो डोज है वो ten M G as a single dose patient को दे सकते हैं। तो ज़रूरत पड़े तो आप ट्वेंटी एम जी भी दे सकते हैं, लेकिन आपको जब आप एक्टिविटी कर रहे हैं और आपको जब भी प्लेजर फील करना है उसके ठीक थर्टी मिनट पहले पेशेंट को प्रिस्क्राइब करना है और पेशेंट को लेने के लिए बोलना है। थर्ड नंबर पे आते हैं और समझते हैं S B L homeopathic medicine के बारे में, जिसका नाम है डायमग्रा फोर्ट ड्रॉप्स। तो इसका काम क्या है? तो सबसे पहले वो आपके प्लेजर को एनहांस करेगी, यानी कि एक्टिविटी इंक्रीज करेगी। आपकी बॉडी में जो स्ट्रेस आ रहा है और बॉडी में जो वीकनेस है, टिश्यू में वीकनेस हो गया है, उसको रिड्यूस करके अपना काम करती है, यानी कि उसे भी एनहांस करेगी। आपका स्टेमिना और एनर्जी लेवल को भी इंक्रीज करती है। तो इसे कैसे लेना है? तो इसके 20 ड्रॉप्स आपको लेने हैं हाफ कप ऑफ वाटर में, और दिन में फोर बार आपको कंज्यूम करना है, यानी कि दिन में चार टाइम आपको लेना है। Now video के बीच में मैं आपको अगेन बताना चाहती हूँ, हमारी एक चैनल है जिसका नाम है सेहत टॉक्स। आपको भी अगर फ्री में जानकारी चाहिए और कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स है जिसका आपको सॉल्यूशन नहीं मिल रहा है तो मेरे चैनल पे आपको उसका घरगुत्थी इलाज मिलेगा, डायरेक्ट ट्रीटमेंट मिल सकता है और कम्प्लीटली फ्री कोर्स रहेगा। तो जल्द ही से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें जिसका नाम है सेहत टॉक। आगे बढ़ते हैं और फोर्थ ऑप्शन के बारे में सीखते हैं जिसका नाम है एलन जैनफोर्ड। तो एलन का आता है ये होम्योपैथिक मेडिसिन। तो फिजिकल वीकनेस अगर आपको है तो उसको दूर करने में हेल्प करता है। तो ये जो मेडिसिन है, ये जो सिरप और सस्पेंशन जिसे हम कहते हैं, वो आपको वन और टू टेबल स्पून फुल दिन में आपको थ्री टाइम लेना है खाना खाने के बाद में। अब बढ़ते हैं लास्ट मेडिसिन ऑप्शन के बारे में जो कि है हमदर्द की। तो हमदर्द की हब्बे अंबर मोमियाई ये कैप्सूल आती है और पिल भी आती है। तो यहाँ पे दो ऑप्शंस है, इसमें से एक ही ऑप्शन पेशेंट को सजेस्ट करना है। तो इसका काम क्या है? तो सबसे पहले आपकी बॉडी में इम्यूनिटी को इंक्रीज करता है। अगर आपका कोलेस्ट्रॉल का लेवल हाई है तो उसे भी रिड्यूस करेगा। आप एक्टिविटी करने में भी मैनेजिंग रहेंगे, इसमें भी आप आ, को ये जो ड्रग है, जो मेडिसिन है वो इफेक्टिवनेस देता है। लेकिन आपको कंटिन्यू वन मंथ तक ये मेडिसिन लेनी होंगी। तो इसका जो डोज है वो डेली यानी कि रोज़ आपको एक ही कैप्सूल लेनी है। तो एक कैप्सूल किस तरीके से लेंगे? रात को सोते वक्त आपको 250 ml यानी कि 250 ml milk के साथ ही आपको ये कैप्सूल लेनी है। तो उससे ये बेनिफिट रहता है कि रात के समय आप अपने पार्टनर के साथ अच्छे से प्लीज़र फील कर पाएंगे। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो आपको ये वीडियो भी अच्छा लगेगा। ऐसे डिजीज़ एंड मेडिसिन के बारे में जानकारी चाहिए तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को टर्न करना ना भूलें। Thank you for watching my video.